Hello everyone, welcome back to the Ideal Expert channel. तो प्रीवियस वीडियो में हमने कम्प्लीटली बुक ऐप को क्रिएट कर दिया था, नेविगेशन ड्रॉवर को भी इम्प्लीमेंट कर दिया था। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि टेस्ट एड्स को या फिर रियल एड्स को कैसे इम्प्लीमेंट करते हैं। तो एड्स को इम्प्लीमेंट करने के लिए सबसे पहले आपको क्रोम में जाना होगा। ओके, तो सबसे पहले मैं क्रोम में चला जाता हूँ एंड यहाँ पे मैं सर्च कर देता हूँ बैनर एड्स। तो मैं बैनर एड्स इम्प्लीमेंटेशन सर्च कर देता हूँ। जैसे हम बैनर एड्स इम्प्लीमेंटेशन सर्च कर देते हैं, जो आपको फर्स्ट दिखाई दे रहा है banner ads Android Google developer में, इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्योंकि जो हमारा बैनर एड्स है, मैं सबसे पहले दिखा देता हूँ कि आपको बैनर एड्स मीन्स क्या होता है। ये जो दिखाई दे रहा है इसी को बैनर एड्स बोलते हैं। ओके, तो इसी को ही हम इम्प्लीमेंट करने वाले हैं एंड फेसबुक एड्स नहीं तो गूगल एडमॉब यूज़ करने वाले हैं, इसलिए हमने सर्च किए Google AdMob banner ads. Okay, तो सबसे पहले हम गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे। तो जैसे हम गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे, तो आपको नीचे स्क्रॉल करना है। ये जो आपको डिपेंडेंसी दिखाई दे रही है इसको आपको कंट्रोल सी से कॉपी कर देना है। तो मैं इसको कंट्रोल सी से कॉपी कर देता हूँ एंड प्रोजेक्ट में आके मैं सबसे पहले इस सभी फाइल को क्लोज कर देता हूँ। तो right click, close all tabs and build dot Gradle में चला जाता हूँ एंड इसको मैं स्क्रॉल कर देता हूँ नीचे एंड यहाँ पे जो डिपेंडेंसी का ऑप्शन दिखाई दे रहा है इसमें मैं डिपेंडेंसी को पेस्ट कर देता हूँ एंड अभी मैं सिंक नाउ पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे हम सिंक नाउ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा। तो हम ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक वेट करते हैं। ओके, अभी हम सबसे पहले तो क्रोम में चले जाते हैं जब तक ग्रेडल बिल्ड होता है तब तक। एंड ये जो नीचे में कोड दिखाई दे रहा है इसको आपको क्या करना है, कॉपी कर देना है यहाँ से तो यहाँ तक। मैं इसको कंट्रोल सी से कॉपी कर देता हूँ एंड हमारे प्रोजेक्ट में आ जाता हूँ एंड हमें जाना होगा मैनिफेस्ट फाइल में। तो सबसे पहले मैं सभी इसको क्लोज कर देता हूँ, लेआउट को, मेन्यू को। ओके, एंड मैनिफेस्ट में मैं चला जाता हूँ। जैसे हम मैनिफेस्ट में जाएंगे, ये जो आपको दिखाई दे रहा है एप्लीकेशन एंड एक्टिविटी, इसके अंदर आपको इस कोड को पेस्ट कर देना है। क्योंकि आप देख सकते हो एप्लीकेशन के अंदर ही इसको पेस्ट किया है, इसलिए हम एप्लीकेशन के अंदर ही इसी कोड को हम पेस्ट करने वाले हैं। ओके, तो आप देख सकते हो हमने सक्सेसफुली इसको इम्प्लीमेंट कर दिया है। अभी हम क्या करेंगे, इस कोड को कॉपी करेंगे कंट्रोल सी से एंड यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे। ये जो डबल डॉट दिखाई दे रहा है यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे। तो हमने इस टेस्ट एड्स को इम्प्लीमेंट कर दिया। अगेन हम क्रोम में जाएंगे ओके, तो आप देख सकते हो हमने कंप्लीटली गेट स्टार्टेड की स्टेप कंप्लीट कर दी। अभी हम क्या करेंगे, इंप्लीमेंट बैनर एड्स पे क्लिक करेंगे क्योंकि हमें बैनर एड्स को ही इंप्लीमेंट करना है। एंड नीचे स्क्रॉल करेंगे एंड ये जो डॉट एक्सएमएल है इसको हम कंट्रोल सी से कॉपी कर देंगे। तो मैं जल्दी से इसको कंट्रोल सी से कॉपी कर देता हूँ एंड प्रोजेक्ट में आ जाता हूँ। एंड हमें कहाँ पे इम्प्लीमेंट करना है तो मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ पे इम्प्लीमेंट करना है। तो जैसे ही कोई एक्टिविटी ओपन करेगा तो ये जो रिसाइकलर व्यू है इसके नीचे हमारी बैनर एड शो होनी चाहिए। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक्टिविटी मेन डॉट एक्सएमएल में जाना होगा। तो मैं आ जाता हूँ एक्टिविटी मेन डॉट एक्सएमएल में एंड रिसाइकलर व्यू के नीचे में इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ कोड को। तो आप देखोगे यहाँ पे जैसे हमने पेस्ट कर दिया यहाँ पे आ चुका है एड्स बाय गूगल। अभी हमारा एक्सएमएल का तो पार्ट हो चुका है, अभी हमें जावा भी इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा। तो इसके लिए हमें ब्राउजर में जाना है, अगेन इसको स्क्रॉल करना है नीचे एंड ये जो दिखाई दे रहा है अगेन आपको स्क्रॉल करना है एंड सबसे पहले इस कोड को आपको कॉपी करना है private ad view M ad view को। तो मैं आ जाता हूँ and main activity dot Java को ओपन कर देता हूँ एंड सबसे पहले आपको टॉप में आ जाना है एंड ये जो दिखाई दे रहा है ड्रॉवर लेआउट के नीचे आपको इस कोड को हम पेस्ट कर देंगे। तो आप देख सकते हो private ad view M ad view को हमने इंप्लीमेंट कर दिया। अगेन हम नीचे चले जाएंगे एंड ये जो कंप्लीट दिखाई दे रहा है कोड आपको इसको कंट्रोल सी से कॉपी करना है, एम से लेके तो एड रिक्वेस्ट तक एंड आ जाना है फाइल में एंड इसके नीचे कंप्लीटली पेस्ट कर देना है। तो मैं ड्रॉवर लेआउट के नीचे में इसको पेस्ट कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो हमने कंप्लीटली वर्क कर दिया है, बट यहाँ पे कुछ एरर शो हो रहे हैं। तो इस एरर को रिजॉल्व करने के लिए आपको सिलेक्ट करना है, अल्ट एंटर पे क्लिक करना है एंड इंपोर्ट क्लास पे क्लिक करते जाना है। Same alt enter import class, alt enter import class. Okay, तो मैं जल्दी जल्दी कर देता हूँ सभी पे। इस पे भी मैं सेम करूँगा, यहाँ पे भी alt enter import class and same यहाँ पे भी। तो भी आप देख सकते हो जैसे मैंने अल्ट एंटर इंपोर्ट क्लास किया तो जितने भी एरर थे वो कम्प्लीटली रिजॉल्व हो चुके हैं। ओके, तो अभी हम देख लेते हैं अगेन नीचे जाके कि अभी हमारा कुछ पार्ट्स बाकी है क्या नहीं बाकी है। तो ठीक है, आपको सिर्फ इतना ही इम्प्लीमेंट करना है। ओके, तो अभी हम क्या करेंगे, सबसे पहले मैं आपको इमेज दिखा देता हूँ कि अभी हमारा यहाँ का बैनर एड्स तो इम्प्लीमेंट हो चुका है, बट हमें बैनर एड्स इस यहाँ पे भी इम्प्लीमेंट करना है। तो सबसे पहले पीडीएफ में इम्प्लीमेंट करने के लिए आपको क्या करना होगा, एक्टिविटी पीडीएफ में जाना होगा एंड इस कोड को कॉपी करना होगा। तो मैं आ जाता हूँ, सेम आपको स्टेप फॉलो करना है आपको एक्टिविटी मेन डॉट एक्सएमएल में आना है एंड इस कोड को कॉपी करना है। मैं इसको कॉपी कर देता हूँ एंड यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ। तो मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया है, बट यहाँ पे टॉप में शो हो रहा है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम रिलेटिव लेआउट में इसको इम्प्लीमेंट कर देंगे। तो मैं यहाँ पे रिलेटिव लेआउट को सर्च कर देता हूँ एंड यहाँ पे हम लिख देंगे match parent match parent, okay. And इसको हम क्लोज करेंगे एंड इस रिलेटिव लेआउट के अंदर हम ऐड व्यू को इम्प्लीमेंट करेंगे। तो आप देख सकते हो जैसे हमने रिलेटिव लेआउट को इम्प्लीमेंट कर दिया ऐड व्यू के अंदर, तो यहाँ पे ये जो एड्स बाय गूगल है वो कम्प्लीटली प्रॉपरली वर्क कर रहा है। अभी हम क्या करेंगे, अगेन हम क्रोम में जाएंगे एंड इसका जो जावा पार्ट है अभी हम उसको इम्प्लीमेंट करेंगे। तो इसको आपको स्क्रॉल करना है, यहाँ पे आपको आ जाना है एंड इसको आपको क्या करना है, कंट्रोल सी से कॉपी कर देना है। तो मैंने यहाँ पे कंट्रोल सी कर दिया है। अभी हमें क्या है, मेन एक्टिविटी में जाना है, सॉरी मेन एक्टिविटी में नहीं जाना है क्योंकि हमने जो कोड कॉपी एंड पेस्ट किया था वो पीडीएफ में किया था। तो सेम आपको क्या करना है, पीडीएफ के लिए आपको क्रिएट करना है। अभी हम जाएंगे सबसे पहले पीडीएफ में, क्योंकि हमने पीडीएफ में ही इम्प्लीमेंट किया था। तो इसके जावा पार्ट को भी इम्प्लीमेंट करेंगे। तो सबसे टॉप में आ जाना है एंड यहाँ पे आपको private add view add view को इम्प्लीमेंट कर देना है। एंड सेम आपको क्रोम में जाना है एंड यहाँ पे आपको कंट्रोल सी करना है सेम एंड यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना है जो भी कोड था उसको। बट यहाँ पे एरर शो हो गया, तो इसको एरर को रिजोल्व करने के लिए आपको क्या करना है, अल्ट एंटर करना है, alt enter import class. Same यहाँ पे भी alt enter import class and same यहाँ पे भी अल्ट एंटर इंपोर्ट क्लास। यहाँ पे भी हम कर देंगे जल्दी से अल्ट एंटर इंपोर्ट क्लास पे and last finally import class. तो आप देख सकते हो अभी हमारा एरर कंप्लीटली रिजॉल्व हो चुका है। तो अभी हम क्या करते हैं, सबसे पहले ऐप को रन करके देखते हैं, देखते हैं कि यहाँ पे बैनर ऐड शो हो रहा है कि नहीं हो रहा है। जैसे पीडीएफ जैसे ओपन होगी तो यहाँ पे हमारा बैनर ऐड शो होना चाहिए एंड जैसे रिसाइकलर भी ओपन होगा तो यहाँ पे भी बैनर ऐड शो होना चाहिए। तो मैं सबसे पहले अपने डिवाइस को कनेक्ट कर देता हूँ। तो भी आप देख सकते हो मैंने मोबाइल डिवाइस को कनेक्ट भी कर दिया है एंड अभी रन ऐप पे भी क्लिक कर दिया है। जैसे हम रन ऐप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा। तो हम ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक वेट करते हैं। तो भी आप देख सकते हो यहाँ पे मैसेज आ चुका है Gradle build finish in one minute, okay. And यहाँ पे इंस्टॉल का प्रोग्रेस बार भी स्टार्ट हो चुका है। तो थोड़ी देर में हमारे मोबाइल डिवाइस में ऐप इंस्टॉल हो जाएगा। तो अभी आप देख सकते हो हमारे मोबाइल डिवाइस में ऐप लॉन्च हो रहा है।
तो बुक ऐप का यहाँ पे लोगो आ चुका है, जो हमारी स्प्लैश स्क्रीन पे ओपन हो चुकी है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा रिसाइकलर व्यू भी ओपन हो चुका है। तो अभी हम वेट करते हैं जब तक हमारा बैनर एड शो नहीं होता तब तक, क्योंकि हमें इसको नेट की ज़रूरत होती है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा बैनर एड शो हो रहा है, ठीक है। तो आप देख रहे होंगे nice job test, this is the test ad. Okay, तो अभी क्या करते हैं, हम बुक टू पे क्लिक करके देखते हैं। जैसे हम बुक टू पे क्लिक करेंगे तो सेम यहाँ पे डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा गेटिंग द कंटेंट का। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो यहाँ पे नीचे आ चुका है banner ads, nice job this is the test ads. तो अभी आप देख सकते हो हमारे पीडीएफ ऐप में पीडीएफ भी लोड हो चुके हैं एंड यहाँ पे टेस्ट एड्स भी इंप्लीमेंट हो चुका है। तो मैं अभी बैक कर देता हूँ। तो जैसे हम बैक करेंगे हम डायरेक्ट होम पेज में आ जाएंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा होम पेज ओपन हो चुका है एंड नीचे भी टेस्ट एड्स भी इंप्लीमेंट हो चुका है। अभी हम क्या करते हैं, एक अगेन हम इम्प्लीमेंट करते हैं एड्स को। जैसे कोई बुक वन पे क्लिक करता है तो हमें इंटरेस्टियल एड शो होनी चाहिए। तो इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए आपको सबसे पहले क्या करना होगा, अगेन आपको क्रोम में जाना होगा। तो हम जल्दी से क्रोम में चले जाते हैं एंड इसके बाद अगेन आपको क्या करना है, इंटरस्टियल पे क्लिक कर देना, क्योंकि अभी हमारा बैनर का तो वर्क हो चुका है, इसलिए हम अभी इंटरस्टियल पे क्लिक कर देते हैं। जैसे हम इंटरस्टियल पे क्लिक कर देते हैं तो इसको आपको अभी नीचे स्क्रॉल करना है। इसके बाद अभी आपको क्या करना है, इस पे आ जाना है। ओके, ये जो दिखाई दे रहा है इसको आपको कंट्रोल सी से कॉपी कर देना है। तो हमने इसको कॉपी कर दिया है। तो सबसे पहले अभी आपको क्या करना है, पीडीएफ फाइल में चले जाना है। ओके, एंड यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे। ओके, एंड यहाँ पे आ जाएंगे नीचे एंड इसको हम कंट्रोल सी से कॉपी कर देंगे यहाँ तक। ओके, तो मैंने यहाँ पे इसको कॉपी कर दिया। इसके नीचे हम इसको पेस्ट कर देंगे जो भी हमारा कोड था। यहाँ पे एरर शो हो रहा है, तो एरर को रिजॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, अल्ट एंटर कर देंगे। तो सभी पे हम अल्ट एंटर प्रेस कर देते हैं जल्दी से। यहाँ पे एरर शो हो रहा है, ठीक है। तो इस एरर को रिजॉल्व करने के लिए आपको जो ऐड रिक्वेस्ट दिखाई दे रहा है, ऐड रिक्वेस्ट वन कर देना इसको। यहाँ पे भी आपको पास कर देना है ऐड रिक्वेस्ट वन एंड यहाँ पे जो एरर दिखाई दे रहा है इसमें आपको अल्ट एंटर प्रेस कर देना है। तो आप देख सकते हो हमने यहाँ पे अल्ट एंटर पास कर दिया। तो जितने भी एरर थे वो कम्प्लीटली रिजॉल्व हो जाएंगे। तो भी आपको क्या करना है, अगेन आपको क्रोम में आना है एंड इसको नीचे स्क्रॉल करना है। तो मैं इस कोड को कॉपी कर देता हूँ कंट्रोल सी से एंड अपने प्रोजेक्ट में आ जाता हूँ। एंड जहाँ पे भी हमें इंटरस्टियल एड्स को इम्प्लीमेंट करना है उसमें हम इस कोड को इम्प्लीमेंट करेंगे। तो सबसे पहले हम नीचे स्क्रॉल करेंगे एंड आप देख सकते हो यहाँ पे ऑन पोस्ट एग्जीक्यूट मीन्स जैसे हमारा गेटिंग द कंटेंट का प्रोग्रेस डायलॉग ओपन हो जाएगा, जैसे ये प्रोग्रेस डायलॉग डिसमिस हो जाएगा तो हम इस कोड को पेस्ट कर देंगे, मीन्स हमारा इंटरेस्टियल एड शो होना चाहिए। तो आप देख सकते हो हमने यहाँ पे कोड को पेस्ट कर दिया, बट यहाँ पे एरर शो हो रहा है। तो एरर को रिजोल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, पीडीएफ डॉट दिस. ओके, तो यहाँ पे हमने कंप्लीटली अच्छे से इम्प्लीमेंट कर दिया। अभी हमारा जो भी इंटरेस्टियल वर्क था वो कम्प्लीटली हो चुका है। जैसे कोई अभी क्लिक करेगा यूजर बुक वन पे, तो सबसे पहले हमें ये मैसेज या फिर प्रोग्रेस डायलॉग शो होगा, उसके बाद हमारा जो भी इंटरेस्टियल एड्स रहेगा वो शो हो जाएगा। ओके, तो अभी हम क्या करते हैं, मोबाइल डिवाइस को कनेक्ट कर देते हैं हमारे प्रोजेक्ट के साथ एंड रन ऐप पे क्लिक कर देते हैं। तो अभी आप देख सकते हो मैंने मोबाइल डिवाइस को यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है। तो मैं अभी रन ऐप पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे हम रन ऐप पे क्लिक करेंगे यहाँ पे ग्रेडल बिल्ड स्टार्ट हो जाएगा। तो हम ग्रेडल बिल्ड फिनिश होने तक वेट करते हैं। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे मैसेज आ चुका है Gradle build finish in 27 second. Okay, तो यहाँ पे इंस्टॉल का भी प्रोग्रेस डायलॉग भी शो हो रहा है। तो थोड़ी देर में हमारे मोबाइल डिवाइस में यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा। तो अभी आप देख सकते हो हमारी स्प्लैश स्क्रीन शो हो रही है। तो यहाँ पे देख सकते हो हमारा रिसाइकलर भी अभी शो हो रहा है एंड नीचे में आप देख सकते हो यहाँ पे टेस्ट एड भी अभी शो हो रही है। तो अभी हम क्या करते हैं, बुक वन पे क्लिक करके देखते हैं कि हमारा जो भी इंटरेस्ट एड्स है वो लोड हो रहा है कि वो नहीं हो रहा है, हम देख लेते हैं। तो आप देख सकते हो जैसे मैं बुक वन पे क्लिक करूंगा यहाँ पे मैसेज आ चुका है getting the content please wait. तो आप देख सकते हो जैसे यहाँ पे गेटिंग द कंटेंट के बाद हमारा यहाँ पे इंटरेस्टियल एड शो हो चुका है। अभी मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। तो आप देख सकते हो हमारी पीडीएफ भी लोड हो चुकी है, यहाँ पे टेस्ट एड्स भी इंप्लीमेंट हो चुका है एंड यहाँ पे नीचे में भी टेस्ट एड्स शो हो चुका है। तो अगेन मैं बुक फाइव पे क्लिक करके देखता हूँ। तो सेम यहाँ पे गेटिंग द कंटेंट आ चुका है एंड हमारा इंटरेस्टियल एड शो हो चुका है एंड जो भी हमारी पीडीएफ रहेगी वो यहाँ पे शो हो जाएगी। तो देख सकते हो यहाँ पे पीडीएफ हमारी शो हो चुकी है। तो आई होप गाइस अभी आपको ये भी समझ में आओगा कि टेस्ट एड्स को कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं। देख सकते हो यहाँ पे बैनर एड्स भी शो हो चुका है हमारा, इंटरल एड्स भी इंप्लीमेंट कर दिए हमने एंड अच्छे से बैनर एड्स भी इंप्लीमेंट कर दिए। तो अभी हम नेक्स्ट वीडियो में क्या देखेंगे कि जो भी हमारा ऐप लॉन्चर है, मीन्स तो आप देख सकते हो यहाँ पे जो हमारा बुक ऐप है यहाँ पे लॉन्चर शो नहीं हो रहा है, मीन्स हमारा ऐप आइकन शो नहीं हो रहा है। तो इसको हम सेट करने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो मिलते हैं अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।